तो मैंने अपने मित्र से ये सवाल पूछा कि मैं थोड़ा हैरान हो जाता हूँ कि एक व्यक्ति होता है, तीन साल की उम्र होती है, सड़क पे जाता है, अचानक से एक्सीडेंट होता है और उसका पाँव हमेशा हमेशा के लिए चले जाता है। उसकी क्या गलती थी यार? एक जगह पे वो कहते हैं कि नहीं वो मेडिटेशन करो, प्रैक्टिसेस करो तो आप अच्छी चीज़ करोगे, अच्छा करो, उसको तो मौका ही नहीं मिला, तीन साल की उम्र में ही हो गया। तो हमारे मित्र ने हमको बताया, वो ले गए हमको कृष्ण जी के एरा में, जो कि हमारी एंशिएंट हिस्ट्री है। तो उन्होंने बताया कि धृतराष्ट्र जी जो थे, जिनके नेत्र नहीं थे, वो एक बार प्रभु से पूछते हैं कि प्रभु कृष्ण, मेरी क्या गलती थी? मैंने अपने जीवन में सब कुछ सही करा है, मैंने अच्छे कर्म किए हैं, लोगों की सेवा करी है, मैंने किसी का बुरा भी ना सोचा ना करा है, तो क्यों मुझसे मेरे नेत्र छीने गए? क्यों मैं लाइफ के वो प्लेजर्स नहीं देख सकता हूँ? क्यों नहीं मैं देख सकता हूँ? तो कृष्ण जी बोले रुको। कृष्ण जी ठहरे इतने शक्तिशाली, परम शक्तिशाली, वो तो सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो वो बोले रुको, मैं पहले जाता हूँ तुम्हारे past life में। तो बोले past life, past life, past life तो बहुत बढ़िया है। बोले देखिए मेरा सब बढ़िया है, सब अच्छा कर्म किया, रुकिए। फिर वो गए फिर past life, बोले देखिए इसमें तो कुछ गलत ही नहीं है। और past life देखे, कुछ भी नहीं। और past life गए, भाई कुछ भी नहीं। तो ये फिर बोले देखिए ना मेरा तो सब कुछ साफ है, आप कैसे? रुक जाओ। फिर वो रिवाइंड कर करके गए तो उनके वो काइंड ऑफ हंड्रेड बर्थ पे चले गए और वहाँ पर उनने बताया, बोले अब आपको याद है क्या हुआ था, मैं बताता हूँ। उस समय पे आप छोटे से बच्चे थे और वो जो चिड़िया के बच्चे होते हैं ना, चूज़े, उनके अंडे पेड़ से नीचे गिरे। आपने उनको देखा, आप आकर्षित हुए और वहाँ से जैसे ही चूज़े निकले ना, आपने पता है क्या किया? आपने भले ही नादानी में, आपने मस्ती में, क्योंकि आपको कोई रोक टोक नहीं रहा था, आपने पिन टाइप की चूक नुकीली चीज़ उठाई और वो जितने भी चूज़े थे उनकी आंखें फोड़ दी। मॉरल ऑफ द स्टोरी है कि हमें नहीं पता हमने पुराने जन्म में क्या किया, हमें नहीं पता उसके पुराने के पुराने जन्म में हमने क्या किया है, बट हमें एटलीस्ट इतना कॉन्शियस तो है ना कि हम इस जन्म में क्या कर रहे हैं। हर बंदे का परसेप्शन अलग हो सकता है, ये मेरा मानना है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं रास्ते पे जाते वक्त एक भिखारी को भीख दे रहा हूँ, मैं उस भिखारी को भीख दे रहा हूँ और वो जाके दारू पी रहा है, तो कुछ लोग कहेंगे तुमने उसको प्रोत्साहन दिया। नहीं, क्योंकि मेरा इंटेंशन तो सही था। वो अपने ऊपर गलत चीज़ें लेके जा रहा है, जिसको I think so bad karma या अलग अलग नाम लेके जा रहे हैं। तो जितना हो सके हम दुनिया के परसेप्शन छोड़ो, क्योंकि आप किसी ना किसी के लिए गलत हमेशा होगे, you can not please everybody. लेकिन आप अपने अंदर से पूछो, अगर आपको लगता है कि आप सही हो, आप वो काम करो, क्योंकि हमेशा ना एक, एक लगा है अलार्म सबके अंदर लगा है, वो बचता है कि बस तू कुछ गलत कर रहा है, रुक जा।
तू सही कर रहा है, तू कर, भले ही दुनिया जो भी कहे। तो यहाँ से मॉरल ऑफ द स्टोरी ये है कि हमने जो कुछ भी past life में किया है, जो भी किया है, इस पे हम जो अगर हम अगला पार्ट लाइक्स होता है तो उस पर हम बिल्कुल डिस्कस करेंगे। ये मेरा वर्जन है। अच्छा, ये एक वर्जन अलग भी होता है because I am not that a spiritual guru या कुछ, हम तो फाइनेंस वाले हैं, हम हिस्ट्री वाले बंदे हैं, फाइनेंस वाले बंदे हैं, तो एक अलग एंगल जाता है। बट मेरा ये मानना है, वही जो हमने उससे बात करके करी है, कि जो आज आपके साथ हो रहा है, हो सकता है उसका आपके past life से कुछ ना कुछ लेना देना हो, लेकिन आपके पास आज भी मौका है इसको न्यूट्रलाइज करने का। इसीलिए बिकॉज आज हमने पूरा पॉडकास्ट बिलियनर्स के ऊपर किया हुआ है, बिलियनर्स लाख पाप करते हैं, अचानक से उनको रियलाइज होता है साठ साल की उम्र में अचानक से ढेर सारे हॉस्पिटल्स खोलते हैं, सारा का सारा पैसा डोनेट करते हैं। राकेश झुनझुनवाला जी ने जाने के पहले पच्चीस परसेंट डोनेट कर दिया था। क्या पता शायद उन्हें इस बात का एहसास था कि इस जन्म में थोड़ा बहुत मैंने ऊपर नीचे हो सकता है किया हो, मैं नहीं चाहता इसका मैं भागी आगे चल के पढ़ूँ, क्योंकि जैसे हमने डिस्कस किया बिलियनर्स भी स्पिरिचुअल ज़रूर होते हैं।